हेलो एवरीवन, आज हम लोग एक्सरसाइज 8.1 का first question and second question देखने वाले हैं इस वीडियो में। छोटे-छोटे वीडियोस हम लोग बनाएंगे, पाँच से सात मिनट, आठ मिनट, नौ मिनट, उससे ज़्यादा नहीं बनाएंगे। नाउ और ऐसी एक सीरीज चलेगी जो एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस को टैकल करेगी। तो ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का 8.1 का सबसे पहला क्वेश्चन। देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। So in triangle A B C, तो एक ट्रायंगल है हमारे पास A B C, right angled at B. तो एक चीज़ तो क्लियर हो गया कि हमें एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना होगा, बिकॉज इसमें साफ साफ बोल दिया है कि जो ट्रायंगल है वो एक राइट एंगल है, और राइट एंगल कहाँ पे है, बी पे राइट एंगल्ड है। तो राइट एंगल एट बी हमने करा, और बाकी को मैं अपने मन से एज इट इज मान लेता हूँ ए बी, और ये तीसरा हो गया अपने पास सी। ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में बोला है कि A B is equal to twenty four centimetre, तो ए बी की वैल्यू हमने पुट कर दी ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, ऑलरेडी मेजर्ड है ये, और बी सी दे रखा है हमें सात सेंटीमीटर। चलिए बी सी दे रखा है सात सेंटीमीटर। हमें क्वेश्चन में कहता है कि sine A cos A, sine C cos C, यानी एक बार एंगल ए पे काम करना है हमें और एक बार एंगल सी पे काम करना है हमें। तो एक बार एंगल ए के अकॉर्डिंग हम परपेंडिकुलर और बेस को पहचानेंगे, एक बार एंगल सी के अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर और बेस को पहचानेंगे और रेशियो लिखेंगे। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए, लेकिन सबसे पहले किसी भी क्वेश्चन में अब हमारे पास हाइपोटेनस का एक रिलेशन तो आएगा ही, साइन है तो हाइपोटेनस आएगा। तो आपको पता है राइट एंगल एट बी बोला था, तो मैंने यहाँ पे right angle at B consider कर लिया। और आपको पता है कि राइट एंगल के जस्ट सामने वाला जो साइड होता है, राइट एंगल के जस्ट सामने वाला जो साइड होता है वो हमारा क्या होता है, हाइपोटेनस होता है। तो ये तो हमारा हाइपोटेनस हो गया। चलिए, लेकिन सबसे पहले हमें हाइपोटेनस फाइंड आउट करना होगा। तो हाइपोटेनस अगर हमें फाइंड आउट करना है तो हम लोग देखते हैं हाइपोटेनस कैसे निकालेंगे। पाइथागोरस थ्योरम आपने पढ़ा ही था और मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि H square is equal to relation होता है P square plus B square का। अच्छा, पी हमारे पास कितना ऑलरेडी, अब आप बोलोगे सर ये और ये कैसे मानेंगे, तो चेंज कर जाता है। अभी फिलहाल आप पुट करो बिकॉज प्लस में है, तो आप चाहे चौबीस प्लस सात करो या सात प्लस चौबीस करो, कोई दिक्कत तो ऐसे भी है नहीं। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फोर का स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस में सेवन का स्क्वायर। ठीक है, वैसे आप यूनिट के साथ भी लिख सकते हो, मतलब आप ऐसे लिख सकते हो ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा सात सेंटीमीटर का स्क्वायर। अगर मैं इसे लिखता हूँ तो ये हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर और ये हो जाएगा seven seven forty nine centimetre square. Generally अक्सर लोग ऐसे ही लिख देते हैं, बट आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अगर आपको डिटेलिंग दिखानी है अगर पेपर में, तब आप ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। H square is equal to ये और ये दोनों को मैं जोड़ूंगा तो ये हो जाएगा हमारे पास छः सौ पच्चीस सेंटीमीटर का स्क्वायर। अगर मैं एच फाइंड आउट करता हूँ, रूट आ जाएगा तो छः सौ पच्चीस सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा, तो हमारे पास ये हो जाएगा कितना, पच्चीस सेंटीमीटर। ये तो आपको पता ही होगा कैसे रूट को तोड़ते हैं हम लोग। नाउ अब हमारे पास हाइपोटेनस ऑलरेडी आ गया, हमें सबसे पहले देखना होगा फर्स्ट क्वेश्चन में। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें बोला है कि साइन ए फाइंड आउट करना है, तो चलिए हम लोग साइन ए फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। जनरली साइन का रिलेशन मैंने पिछले क्लास में बताया था पी बाय एच, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल वाली कॉन्सेप्ट। तो पी बाय एच और ए जब कह रहा है, यानी हमारे पास जो एक्यूट एंगल होगा वो ये वाला होगा, बिकॉज ए एंगल तो यही है। और एंगल ये कह रहा था, आपको पता है जिस एंगल की बात कर रहे होंगे इसके जस्ट सामने वाला हमारा परपेंडिकुलर हो जाता है। ये हाइपोटेनस फिक्स्ड है, यानी ये हमारा बेस होने वाला है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ पी के प्लेस पे कि भैया पी हमारे पास जो है वो कितना है, बी सी है, पी हमारे पास जो है वो बी सी है और ये जो हमारा हाइपोटेनस है वो हाइपोटेनस असल में ए सी है। अब आपको बी सी की वैल्यू तो ऑलरेडी पता है कितना है, सात सेंटीमीटर है ना, और ए सी की वैल्यू कितनी पता है हमारे पास, ए सी अभी जस्ट हमने निकाला था, इट वाज ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा हमारे पास पच्चीस सेंटीमीटर। सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल कर देंगे, रेशियो जो हमारे पास आएगा वो आएगा सेवन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव का। ऐसे ही इसका जो सेकंड वाला जो है, सेकंड वाला हमारे पास है कॉस ए का। तो अगर मैं कॉस ए की वैल्यू निकालना चाहूँ तो कॉस ए की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो पहले तो रिलेशन ये पता है कि बी बाई एच होगा, और कॉस ए यानी फिर से इसी एंगल की बात कर रहे हैं, बी हमारा ये है, एच हमारा यानी ए बी बाई ए सी का रिलेशन आएगा हमारे पास। तो ये हो गया A B upon A C, और ए बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ये है चौबीस सेंटीमीटर, और ए सी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, अभी जस्ट हमने फाइंड आउट किया था पाइथागोरस थ्योरम लगा के पच्चीस। कैंसिल करेंगे, रिलेशन आ जाएगा हमारे पास चौबीस अपॉन पच्चीस का। अब ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन में हम लोग मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में अब थोड़ा सा चेंज क्या है कि यहाँ पे एंगल ए था पिछले वाले क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में एंगल सी है। अब एंगल सी है यानी कि अब हमें जो है हमारे लिए परपेंडिकुलर और बेस सब चेंज कर जाएगा। इसे मैं ब्लू पेन से आपको दिखा देता हूँ। ये हमारे पास एंगल सी है और ये जो हमारे पास एंगल सी है इसके अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर फिर ये हो जाएगा और बेस हमारा ये हो जाएगा। चेंज कर गया ये तो ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं साइन सी पे, ठीक है। पहले तो साइन सी देखते हैं साइन सी कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो साइन सी की जब मैं बात करूं तो इसके लिए परपेंडिकुलर ये होगा, हाइपोटेनस ये होगा नहीं, परपेंडिकुलर हमारे पास हो जाएगा P by H is equal to हो जाएगा A B by A C, ठीक है। और ए बी की वैल्यू कितनी है, ए बी की वैल्यू हमारे पास है चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। और ए सी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, पच्चीस सेंटीमीटर, यानी रेशियो फिर से हमारे पास आ गया चौबीस बाई पच्चीस का। अब आप देख सकते हैं जो इसके कॉस का रिलेशन है वो इसके साइन का रिलेशन है, बिकॉज मैंने पहले कहा था कि चेंज कर जाएगा। कॉस सी अगर हम लोग फाइंड आउट करते हैं तो cos C is equal to हो जाता है बी बाई एच, और बी की अगर मैं बात करूँ तो ये हमारा बेस है बिकॉज परपेंडिकुलर फिक्स है, तो बेस हमारा हो जाएगा कितना, बी सी, और ये हो जाएगा ए सी। तो ये हो जाएगा हमारे पास seven centimetre upon twenty five centimetre, ये कैंसिल हो जाएगा और रेशियो हो जाएगा हमारे पास सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव का। ऐसे ही हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। सेकंड क्वेश्चन कहता है कि in the figure eight point one three find tan P minus cot R. तो हमें tan P minus cot R की वैल्यू निकाली और फिगर ऑलरेडी गिवन है हमारे पास एट पॉइंट वन थ्री का, तो एनसीईआरटी का ये फिगर है हमारे सामने, ठीक है। इस फिगर में आपको एक चीज़ तो क्लियर हो रहा होगा कि राइट एंगल जो हमारे पास है वो क्यू पे है, और राइट एंगल जब क्यू पे है तो आपको पता है सबसे लार्जेस्ट साइड हाइपोटेनस जो हमारी होने वाली है वो पी आर हो जाएगी। तो ये हमारा क्या हो गया, हाइपोटेनस हो गया, ठीक है। अब डिपेंड ऑन द क्वेश्चन है, मैं पहले ही आपको परपेंडिकुलर और मैं बेस आपको आइडेंटिफाई कर, कर देता हूँ। जैसे एंगल पी की जब मैं बात करूंगा, जब मैं एक्यूट एंगल पी में लूंगा तो ये हमारा जब एक्यूट एंगल पी हो जाएगा तो इसके सामने परपेंडिकुलर कौन सा हो जाएगा, क्यू आर। क्यू आर क्या हो गया, परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। कब, जब मैं इस एंगल की बात करूँ, मैं कलर चेंज करके दिखा रहा हूँ, ज़्यादा मैं उसे लिखूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा, टाइम भी ज़्यादा कंज्यूम करेगा। नाउ ये परपेंडिकुलर है तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा बेस। मैं एक को अंदर लिख दे रहा हूँ, एक को मैं बाहर लिख दूंगा, तो ये बेस हो जाएगा, ठीक है। अब जब मैं बात करूं एंगल आर की, यानी एक्यूट एंगल आर की जब मैं बात करूंगा तो ये हमारा एक्यूट एंगल आर है, ठीक है, ये हमारा एक्यूट एंगल आर हो गया। अब ये जो एक्यूट एंगल आर है इसके सामने वाला ये बन जाएगा परपेंडिकुलर, इसको मैं बाहर लिख के दिखा दे रहा हूँ ब्लैक से, ठीक है, ये हो जाएगा परपेंडिकुलर, और बेस तो आपको पता ही, फिर ये हो जाएगा बेस, ठीक है। तो इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे कि जो एक्यूट एंगल होता है उस जस्ट जिस एक्यूट एंगल पे बात करेंगे, मान लो अगर हमारा पी पे बात हो रहा है पी के जस्ट सामने वाला परपेंडिकुलर, अगर आर पे बात हो रहा है तो आर के जस्ट सामने वाला परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो ये चेंज करना आपको ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन दिक्कत यह है कि हमारे पास क्यू आर तो दिया ही नहीं, तो सबसे पहले तो हमें क्यू आर फाइंड आउट करना होगा। जब तक हम क्यू आर को फाइंड आउट नहीं करेंगे क्वेश्चन नहीं बनेगा। देखते हैं कैसे फाइंड आउट करेंगे क्यू आर को। क्यू आर अगर हमें निकालना हो तो सबसे पहले हम लोग जो है पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। हमें पता था पाइथागोरस थ्योरम क्या है, H square is equal to P square plus B square. अब जब P square is equal to B square हमारे पास है तो हमारे पास ये वाला है नहीं, तब आप कुछ भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। एच को मैं मान लेता हूँ, या आप नहीं भी मानोगे तब भी चलेगा, छोड़ो। मैं यहाँ सीधा सीधी बी स्क्वायर निकालने की कोशिश करता हूँ तो हमारे पास आ जाएगा H square minus P square. H हमारे पास कितना है, तेरह, तो मैं तेरह का स्क्वायर कर देता हूँ। इस बार मैं सेंटीमीटर नहीं लिख रहा हूँ, इस बार मैं शॉर्ट में चल रहा हूँ, तो तेरह का स्क्वायर और ये हो जाएगा हमारे पास पी यानी कि बारह का स्क्वायर। अब बारह सेंटीमीटर का स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, तेरह तेरह वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा, बारह बारह एक सौ चौवालीस हो जाएगा, और हमारे पास B square is equal to आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। बी जैसे मैं फाइंड आउट करूंगा ये स्क्वायर का यहाँ पे रूट हो जाएगा और ये बन जाएगा हमारे पास twenty five centimetre, twenty five centimetre का स्क्वायर, ये स्क्वायर ये हो जाएगा हमारे पास पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो बी हमने निकाल लिया, बी हमारे पास पाँच सेंटीमीटर आ गया। अब हमें जो जो निकालना हम आसानी से बना सकते हैं। और क्या देखो, जब हमें टेन पी फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले मैं देखता हूँ कि tan P minus cot R हमें बोला, तो मैं पहले टेन पी निकाल लेता हूँ, ठीक है। टेन पी मैं निकाल लेता हूँ। टेन पी अगर मुझे निकालना है तो हमारे सामने एंगल पी ये है और इसके सामने वाला परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, ठीक है। टेन पी यानी क्या, पी अपॉन बी, और इसका पी कौन होगा, क्यू आर होगा, तो इसका पी हो गया क्यू आर, और बेस कौन हो जाएगा, पी क्यू, तो बेस हो गया पी क्यू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमारे पास जो क्यू आर है इसकी वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास, पाँच आया था, तो क्या फाइव, और पी क्यू कितना था हमारे पास, बारह, तो क्या फाइव सेंटीमीटर अपॉन कितना, बारह सेंटीमीटर, पहला रिलेशन आ गया। अब हमें बोला कॉट आर फाइंड आउट करना है, तो मैं कॉट आर फाइंड आउट करता हूँ। कॉट आर अगर मुझे फाइंड आउट करना है तो फिर से रिलेशन हो जाएगा बी अपॉन पी का, और आर एंगल है, ध्यान रखना ये एंगल, इसके सामने वाला ये परपेंडिकुलर, ये बेस और ये हाइपोटेनस, तो बेस तो ये हो जाएगा, यानी हो जाएगा कितना, पाँच, और पी परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा, तेरह, सॉरी बारह, तो हो जाएगा बारह सेंटीमीटर। मैं फाइंड आउट करना tan P minus Q R और कॉट आर, तो मैं टेन पी की वैल्यू पुट कर देता हूँ। टेन पी का वैल्यू है पाँच अपॉन बारह, बिकॉज सेंटी से सेंटी काट देता हूँ मैं सेंटीमीटर से, माइनस फाइव अपॉन बारह, और रिजल्टेंट कितना आ जाएगा, जीरो। तो ये है क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन आपको और मिलेंगे। Thank you.